Study I Q I S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों जैसा कि आप सबको पता है, पानी, वाटर काफी बड़ा मुद्दा बन गया है आज के डेट में, सिर्फ भारत में नहीं पूरे दुनिया के अंदर। लेकिन जब भी कोई नदी या फिर रिवर जो है किसी दो देश से होकर गुजरती है तो अक्सर आपने देखा होगा वहां पर आपको विवाद देखने को मिलता है। तो भारत और बांग्लादेश के बीच में भी अगर आप देखोगे कई सारी नदियां बहती हैं, लेकिन उसमें से एक जो नदी को लेकर लंबे समय से विवाद चल रहा है वो है आपका teesta nadi. और यहां पर हुआ क्या है कि जो बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर हैं शेख हसीना, वो भारत दौरे पर आई थी और इसी बीच क्या हुआ है कि भारत और बांग्लादेश के बीच में teesta nadi को लेकर कुछ समझौता होने की बात कही गई है। ये खबर आप देख सकते हो, India out manoeuvres China to assist Bangladesh in Teesta river project. तो बेसिकली यहां पर बताया यह जा रहा है कि जो teesta nadi है बांग्लादेश वाले सेक्शन में, वहां पर कैसे वाटर को कंजर्व किया जाए, इसके लिए भारत से एक टीम बांग्लादेश में जाएगी। अब हो क्या रहा था कि पिछले काफी समय से जो चाइना है वो कोशिश कर रहा था उस प्रोजेक्ट को लेने का, लेकिन कहीं ना कहीं भारत इसमें आगे जाता हुआ दिख रहा है और इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। लेकिन क्या हुआ है कि भारत के अंदर भी कुछ पॉलिटिक्स अगर आप देखोगे तो यहां पर गर्मा गर्मी हो गई है, क्योंकि जो चीफ मिनिस्टर हैं वेस्ट बंगाल की, उन्होंने आरोप लगाया है केंद्र के ऊपर, सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर, कि यहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट वेस्ट बंगाल को इसमें शामिल नहीं कर रही है, ये गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो इसी के बारे में हम डिटेल से एक एक चीजें मैं आपको बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आप सबको यह भी बता दूं, कल से हमारा जो तीन लाइव बैच है अलग अलग लैंग्वेजेस में GS Foundation का, अगर आप प्रीलिम्स एग्जाम दे रहे हो यूपीएससी का अगले साल 2025 के लिए, ये बैच आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगा, क्योंकि एग्जैक्टली आपके पास एक साल बचेंगे इसके प्रिपरेशन के लिए और इसमें आपको live classes, personal mentor, test series, 18 UPSC के बुक्स आपके घर तक डिलीवर किए जाते हैं। तो इसको अवेल करने के लिए हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और आपको यूज करना है ये कोड ANKITLIVE, क्योंकि ये कोड इस्तेमाल करके किसी भी बैच, किसी भी कोर्स में आप मैक्सिमम जो डिस्काउंट है वो ले पाते हैं। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली चल क्या रहा है। देखिए यहां पर क्या है कि जो सैटरडे को भारत और बांग्लादेश के बीच में जो भी बातचीत हुई थी उसके बारे में अनाउंसमेंट किया गया। उसमें जो एक सबसे बड़ी चीज निकल कर आई, क्योंकि दोनों देश के बीच में अगर आप देखोगे तो ट्रेड को लेकर, डिजिटल को लेकर, कनेक्टिविटी को लेकर कई सारे समझौते हुए हैं। यहां पर कॉपरेशन की बात कही गई है, लेकिन उसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है मैं आपको दिखाता हूं मैप के थ्रू। ये आप देख सकते हो, ये है teesta nadi और ये आपको पता है यहां पर बांग्लादेश हो गया, ऊपर भारत है और ये भारत के लिए काफी इंपॉर्टेंट हिस्सा हो जाता है। चिकन स्नैक आपको पता ही होगा, सिलीगुड़ी कॉरिडोर जिसको कहते हैं। तो वहीं से ये जो नदी है वो बहती है और ये teesta nadi की शुरुआत एक्चुअली भारत और तिब्बत के बीच में जो बॉर्डर है, माउंटेन है, वहां से इसकी शुरुआत होती है और सिक्किम में शुरुआत होते हुए वे आपका बांग्ला वेस्ट बंगाल आती है और उसके बाद बांग्लादेश एंटर करती है। अब बांग्लादेश एंटर करने के बाद आपको पता है ये जो ब्रह्मपुत्रा नदी है, क्योंकि ये ब्रह्मपुत्रा नदी तिब्बत के अंदर यारलुंग सैंगपो के नाम से जाना जाता है और जब ये भारत एंटर करता है उसके बाद ये ब्रह्मपुत्रा होता है और उसके बाद जब ये बांग्लादेश चला जाता है ब्रह्मपुत्रा नदी, इसको यमुना रिवर कहा जाता है, जमुना सॉरी जमुना रिवर के नाम से जाना जाता है। तो teesta nadi एक तरह से जमुना नदी या फिर ब्रह्मपुत्रा की ही ट्रिब्यूटरी है, क्योंकि बांग्लादेश में आगे जाकर ये आपका वहां पर मिल जाती है। तो यहां पर बात क्या कही जा रही है, बात ये कही जा रही है कि ये वाला जो सेक्शन है यहां पर बांग्लादेश वाला, जहां पर teesta nadi बहती है, वहां पर भारत मदद करने वाला है। क्या करेगा मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन देखिए ये इंपॉर्टेंट इसलिए भी हो जाता है क्योंकि शेख हसीना अभी जस्ट आई थी। आपको याद होगा प्राइम मिनिस्टर मोदी जी का जो तीसरा टर्म का शपथ था उसमें हमारे जो नेबरिंग कंट्रीज थे उनके हेड को बुलाया गया था नाइन्थ ऑफ जून को, और इसी बीच शेख हसीना भी आई और उसके जस्ट तुरंत बाद जो पहली फॉरेन लीडर है भारत आने वाली वो भी शेख हसीना है। और यहाँ पर ये दिखाता है कि भारत का जो नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी है उसको फर्दर एनहेंस करने की कोशिश की जा रही है। क्वेश्चन अब यह है कि teesta nadi को लेकर दोनों देश के बीच में क्या एग्री किया गया है। देखो यहाँ पर क्या हुआ था कि शेख हसीना और पीएम मोदी जी के बीच में जो भी बातचीत हुआ उसके बाद ज्वाइंट मीडिया इंटरेक्शन हुआ था, उसी में यहां पर पीएम मोदी ने बोला कि देखिए भारत और बांग्लादेश के बीच में लगभग 54 नदी जो है वो आपका कनेक्ट करती है भारत और बांग्लादेश के बीच में। उसमें जो एक सबसे इंपॉर्टेंट नदी की हम बात कर रहे हैं वो है teesta nadi, एंड इसी के कंजर्वेशन और मैनेजमेंट को लेकर भारत और बांग्लादेश के बीच में एग्रीमेंट हुआ। एग्रीमेंट क्या है मैं आपको बताता हूं। ये अगर आप देखोगे, ये जब भारत में एंटर करता है teesta nadi, अब देखिए क्या है कि टोटल लेंथ अगर हम बात करें तो teesta nadi का भारत वाला जो लेंथ है, भारत में जो नदी है इसका, वो 305 किलोमीटर के आसपास है। और यहां से अगर आप देखोगे बांग्लादेश वाला सेक्शन, क्योंकि यहां पर जमुना रिवर में मिल जाती है ब्रह्मपुत्रा रिवर जमुना जो मैं आपको बता रहा था, तो ये teesta nadi का बांग्लादेश का जो लेंथ है, सेक्शन है, वो है I think शायद 110 किलोमीटर के आसपास, ठीक है। तो यहां पर 110 किलोमीटर में जो teesta nadi का पानी होगा उसको कंजर्व किया जाए, उसको बचाया जाए, ताकि बांग्लादेश के अंदर यहाँ पर जो एग्रीकल्चर होता है, जो लोग होते हैं, उनके लिए पानी मिल सके सही तरीके से। अभी क्या है कि बांग्लादेश उस पानी को सेव नहीं कर पा रहा है, बचा नहीं पा रहा है, और इसलिए भारत क्या करेगा, एक टेक्निकल टीम भेजेगा बांग्लादेश के अंदर और वो इसको एसेस करेंगे कि कैसे इस पानी को यहाँ पर बचाया जा सकता है। एक तो ये हो गया, और दूसरा इसमें एक और इंपॉर्टेंट चीज ये है, गंगा वाटर ट्रीटी एक्चुअली 1996 में साइन हुआ था। अब आपको पता होगा एक गंगा वाटर जो है वो आपका, वो भी बांग्लादेश की तरफ जाती है गंगा नदी। तो 1996 में भारत और बांग्लादेश के बीच में उसको लेकर एग्रीमेंट हुआ था, ये 30 सालों के लिए हुआ था, तो 2026 में ये एक्सपायर होने वाला है। तो फर्दर किस कैसे इस एग्रीमेंट को नेगोशिएशंस वगैरह स्टार्ट किया जाए, इसको लेकर भी दोनों देश के बीच में बातचीत हुई है। क्वेश्चन ये है कि ये इतना मायने क्यों रखता है, ये मैटर क्यों करता है। देखो मैं आपको बताता हूं क्या है कि चाइना की नजर थी इसके ऊपर। मैंने आपको बताया ना, ये जो 110 किलोमीटर वाला जो लेंथ है teesta nadi का, बांग्लादेश के पास वो टेक्नोलॉजी नहीं है, वो वो नॉलेज नहीं है कि कैसे और पानी को कंजर्व किया जाए। तो चाइना ने क्या किया, चाइना ने ये बोला बांग्लादेश को कि देखिए हम आपकी मदद करेंगे इसको सेव करने के लिए, पानी को कंजर्व करने के लिए, बचाने के लिए। और इसका जो टोटल कॉस्ट करीब वन बिलियन डॉलर का बताया जा रहा है। मतलब वन बिलियन डॉलर के प्रोजेक्ट बताने बताया गया चाइना के द्वारा कि आप हमें ये दीजिए, हम आपके पानी को सेव करने की कोशिश करेंगे। तो जाहिर सी बात है, आप सोच के देखो, ये अगर चाइना यहां पर आ जाता है तो भारत का जो चिकन स्नैक है, जो सिलीगुड़ी कॉरिडोर है ऊपर, वो खतरे में पड़ सकता है। तो इसलिए भारत के लिए बहुत इंपॉर्टेंट था कि ये जो प्रोजेक्ट है वो चाइना के पास ना जाए। अब क्योंकि क्या है ना कि अगले महीने शेख हसीना चाइना भी जाने वाली हैं, तो उनके ऊपर बहुत प्रेशर रहता, चाइना काफ़ी प्रेशर डालता कि देखिए हम चाहते हैं आपका ये प्रोजेक्ट लिया जाए। लेकिन अब क्या हुआ है कि पहले ही यहाँ पर भारत और बांग्लादेश के बीच में समझौता हो गया है, तो चाइना उतना प्रेशर नहीं डाल पाएगा बांग्लादेश के ऊपर। आई होप कि आप ये चीज़ समझ पा रहे होगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता था कि चाइना का प्रेजेंस यहां पर ना हो, क्योंकि चाइना की मिलिट्री आप सोच के देखो चिकन स्नेक के और करीब आ जाती, ऊपर डोकलाम वाला इशू तो चल ही रहा है, तो ये काफ़ी ज़्यादा जरूरी हो गया था। खैर यहां पर मैं आपको ये भी बता दूं, जो फॉरेन सेक्रेटरी हैं हमारे विनय क्वात्रा, उनके द्वारा मीडिया को ये भी बोला गया कि देखिए जो मैनेजमेंट है इस वाटर रिसोर्सेज का, ये बहुत और क्रूशियल और सेंसिटिव मैटर है। नेचुरली यहां पर क्या है कि दोनों देश के बीच में बहुत सारी नदियां बहती हैं, जैसा मैंने आपको बताया। लेकिन क्या है ना कि जब हम teesta nadi की बात करते हैं तो यहाँ पर कंजर्वेशन से ज़्यादा क्या है कि जो टेक्निकल मैनेजमेंट है वो बहुत काम आएगा, कि नदी जो बह रही है उसका मैनेजमेंट कैसे किया जाए, ये इंपॉर्टेंट है। और वो पानी कहीं ना कहीं बांग्लादेश को यहाँ पर मिल सकता है। यहाँ पर आप देख भी पाओगे उनके द्वारा बोला गया it's less about water sharing per se, it is more about the management of the water flow within Teesta river. ठीक है, अब देखिए क्या होता है कि जब ये भारत सरकार, पीएम मोदी और शेख हसीना के बीच में ये सब कुछ हुआ और मीडिया को इसके बारे में बताया गया, तुरंत आप देख सकते हो यहां पर वेस्ट बंगाल की जो चीफ मिनिस्टर है Mamata Banerjee, वो काफी नाखुश हो गई केंद्र सरकार से, क्योंकि उनका यह कहना है कि teesta nadi में वेस्ट बंगाल का बड़ा हिस्सा है, वेस्ट बंगाल का काफी इंटरेस्ट है इसके अंदर। तो यहां पर क्या है कि उन्होंने दो ऐतराज किए, एक तो teesta nadi और दूसरा यहां पर मैंने आपको बताया ना 1996 का जो गंगा वाटर शेयरिंग ट्रीटी है ये 2026 में एक्सपायर होगा, वो भी वेस्ट बंगाल से गुजरता है। तो Mamata Banerjee का ये कहना था कि अगर आप बांग्लादेश से कोई भी बातचीत कर रहे हो इन एग्रीमेंट्स को लेकर, तो उसमें वेस्ट बंगाल को आपको शामिल करना ही चाहिए। आपने वेस्ट बंगाल को शामिल इसके अंदर क्यों नहीं किया? और इसीलिए अब वो क्या कर रही हैं Mamata Banerjee, वो अपने अलाइज के साथ जो इंडिया ब्लॉक अलाइज है उनसे सपोर्ट जुटाने की कोशिश कर रही हैं कि जो पार्लियामेंट सेशन है उसके अंदर इस मुद्दे को उठाया जाए। इनफैक्ट मैं आपको दिखाता भी हूं, Mamata Banerjee ने एक पत्र भी लिखा है प्राइम मिनिस्टर मोदी को, respected prime minister, I am writing this letter in context of recent visit of honourable prime minister of Bangladesh.
और यहाँ पर उन्होंने बेसिकली इस लेटर में यही लिखा है कि जो भी डिस्कशन हो बांग्लादेश के साथ उसमें बंगाल गवर्नमेंट को इन्वॉल्व करना ही पड़ेगा, क्योंकि ये नदी बंगाल से होकर गुजरती है, वेस्ट बंगाल से होकर गुजरती है, तो इसमें हमारा भी इंटरेस्ट है, ठीक है। खैर, यहाँ पर जाने से पहले एक और मैं आपको चीज़ बता दूं regarding the Teesta water dispute. लंबे समय से ये पूरा डिस्प्यूट चलता आ रहा है और जैसा जैसा मैंने आपको बोला कि teesta nadi ईस्टर्न हिमालयाज में इसकी शुरुआत होती है, ओरिजिनेट होता है। और मैंने आपको बोला ही यहाँ पर कि जो तिब्बत और भारत का जो बॉर्डर है, ऊपर चाइना और भारत का जो बॉर्डर है, वहाँ से इसकी शुरुआत होती है माउंटेन से, सिक्किम में है, और उसके बाद वेस्ट बंगाल और फिर आपका ये बांग्लादेश एंटर कर जाता है, ठीक है। अब 2011 में क्या हुआ था, भारत और बांग्लादेश के बीच में एग्रीमेंट होने ही वाला था, ऑलमोस्ट होने वाला था। अब देखिए यहाँ पर एक और चीज़ समझने की जरूरत है कि teesta nadi में पानी को लेकर बांग्लादेश क्यों मांग करता रहता है कि भारत पानी और ज़्यादा दे, क्योंकि क्या है देखो, अगर नॉर्मल समय में अगर हम देखें जब बारिश वगैरह होती रहती है, नदी में पानी लबालब भरा हुआ है, ठीक है, तब तो कोई इशू नहीं है, पानी का फ्लो होता रहता है, बांग्लादेश को भी यहाँ पर पानी मिलता रहता है। प्रॉब्लम कहाँ होती है? प्रॉब्लम उन महीनों में होती है जब पानी का लेवल कम होता है। तो बांग्लादेश इल्जाम लगाता है भारत के ऊपर कि हम डैम्स वगैरह बना रखे हैं, स्पेशली सिक्किम वगैरह की तरफ, तो इसकी वजह से भारत जो है पानी को अपनी तरफ ज़्यादा रख लेता है और बांग्लादेश को कम पानी देता है। और ये जो 110 किलोमीटर का इलाका है यहाँ पर, वहाँ पर जो लोग हैं वो सफ़र करते हैं, ऐसा बांग्लादेश का आरोप है। तो इसको रिजॉल्व करने के लिए पीएम मनमोहन सिंह जी के समय 2011 में एग्रीमेंट क्या होना था मैं आपको बताता हूं। भारत ने यह कहा कि जो लीन सीजन होता है, जब पानी का लेवल कम होता है दिसंबर और मार्च के बीच में, तब हम क्या करेंगे, 37% पानी, 37.5% पानी ये हम बांग्लादेश को दे देंगे और 42.5% पानी भारत के अंदर रहेगा। ऐसा ऑलमोस्ट होने ही वाला था और बांग्लादेश भी एग्री कर गया था। लेकिन तभी क्या होता है, जो Mamata Banerjee हैं उस समय वेस्ट बंगाल की चीफ मिनिस्टर बनी थी, तो उन्होंने इसको अपोज कर दिया और ये एग्रीमेंट एक्चुअली नहीं हो पाया। तो ऑलमोस्ट ये एग्रीमेंट होते होते यहाँ पर रुक गया था। अब देखिए फिर फाइनली क्या होता है, बांग्लादेश परेशान होने लगा। बांग्लादेश को अप्रोच किया गया चाइना के द्वारा 2020 में, और चाइना ने यह कहा कि देखिए हम आपका प्रोजेक्ट लेकर आएंगे, आपका जो पानी का मैनेजमेंट और कंजर्वेशन है वो हम करेंगे। और फिर क्या होता है, अभी पिछले साल 2023 के दिसंबर में बीजिंग के जो एम्बेसडर हैं ढाका के अंदर, उन्होंने ये कहा कि देखो जो प्रोजेक्ट का कॉस्ट है वो हम और कम कर दे रहे हैं और सिर्फ वन बिलियन डॉलर के अंदर पूरा आपका काम हो जाएगा। आप समझ रहे हो, चाइना यहां पर लुभाने की कोशिश कर रहा था बांग्लादेश को, तभी यहां पर भारत कहीं ना कहीं जागा और भारत ने कहा कि नहीं, ऐसा नहीं होने देना चाहिए, क्योंकि अगर चाइना वहां पर इतना क्लोज आ गया और भारत के, तो ये भारत के लिए और मुश्किल हो जाएगा। और आप समझिए जो पूरा पानी का डेटा वगैरह है वो सब कुछ चाइना के पास चला जाएगा अगर वो चाइना इस प्रोजेक्ट में इन्वॉल्व हो गया। तो इसलिए इंपॉर्टेंट था, अगेन मैं आपसे यही कहूँगा कि चाइना को इससे बाहर रखा जाए। और देखिए यहाँ पर जो शेख हसीना आई हैं और पीएम मोदी जी के बीच में बातचीत हुआ, इसमें कुछ जॉइंट डॉक्यूमेंट्स वगैरह साइन हुआ था, जैसे India Bangladesh shared vision for future, enhanced connectivity, commerce and collaboration for shared prosperity. और ये अलाइन करता है, जैसे भारत ने एम रखा है दो हज़ार सैंतालीस का विकसित भारत का, वैसे ही बांग्लादेश ने भी विजन रखा है स्मार्ट बांग्लादेश 2041 का। तो दोनों को अलाइन करते हुए यहाँ पर आ, कुछ एग्रीमेंट डिक्लेरेशंस वगैरह साइन हुए थे। और अगेन आप देख सकते हो यहाँ पर ई वीज़ा को लेकर, high commission of India in Rangpur को लेकर, न्यू ट्रेन सर्विसेज को लेकर, बहुत सारी चीज़ों को लेकर डिस्कशन हुआ है। बट I hope कि इस वीडियो के माध्यम से जो teesta nadi को लेकर बातचीत हो रही थी, विवाद हो रहा था, वो आपको समझ में आ गया होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो हमारे देश में कृष्णा राजा सागर डैम ये आपको कौन से नदी पर देखने को मिलेगा? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can simply use this code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।